नमस्कार मैं ललित प्रजापती और निज़ेटीन के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है पुनीद भी हमारे साथ जुड़े हुए है आजकल एक देश है बहुत चर्चा में है वो कह रहा है कि कभी उसे ब्रिक्स का हिस्सा बनना है फिर कभी वो कहता है कि मुझे शांती करवानी है फिर कभी वो कहने लगता है कि जो सारे से इसलामिक कंट्रिझ है वो एक हो जाए तुरकी कि बात हो रही है अर्दुआन के आने के बाद तुरकी में बहुत कुछ बदला है बस्यक्किन उन्हें कहा जाता है खलीफा इसके अलावा उन्हें ताना शाह की भी उपाधी कई लोग देते हैं इन सब की बीच आज तुर्की से चर्चा को शुरू करेंगे और जो स्वागोशे चौधरी बनते हैं अमेरिका वहां तक भी इस चर्चा को लेकर जाएंगे लेकिन सबसे पहले पुनी तुर्की से शुरुआत करते हैं कहां तो शान्ती की बात हो रही थी और कहां तो अब तुर्की ऐसा लग रहा है कि वो इसराइल पे तुनक रहा है ये स्थितियां बनने चली है बिल्कुल देखिए तुर्की के अगर बात की जाए तो नाटो का सदस्य है और अमेरिका तुर्की और कई सारे देश जो हैं कुल 32 देश नाटो में और इसके बावजूद तुर्की का जो रंग ढंग या चाल चलन जिसको हम कह लें तो वो एक गुट में साथ तो है लेकिन ग जो जिस तरीके के उनकी कूट नितिक बाचीत है और वो सारी चीजें उनके ये कह लें कि उनके स्टांस जो होते हैं तुर्की के वो बाकी देशों को चिंता में भी डाल देते हैं क्योंकि तुर्की रशिया जो की नाटो के खिलाफ लट रहा है उसके साथ भी खड़ा है और इसी से तुर्की नाराज है क्यों कारवाई की है इसराइल ने बरबर क्यों इसके पीछे कारण क्या है दरसल अभी हाल ही में वेस्ट बैंक में जो इसराइल की तरफ से लगातार हमले किये गए हैं इसमें एक घटना घटी और इसमें घटना जो घटी वहाँ पर IDF य यहूदी पस्ती इसको लेकर यहां के लोग विरोध कर रहे थे और वो हिंसक हो गया यह इसराइल का कहना है कि वो हिंसक हो गया और इसके बाद IDF ने सैन्य कारवाई की और कुछ लोगों को गोली मारी गई इसमें सबसे बड़ी बात एक है कि इसमें आईसे नुर एकजी इग तुर्की यह एक महिला का नाम है जो कि तुर्की और अमेरिकी मूल की यह महिला है दोनों देशों की उसके पास नागरिकता है उसकी मौत हो गई और उसको गोली मारी गई सर में और इसी को लेकर तुर्की नाराज हो गया है और तुर्की अब यह कह रहा है कि गंभीर इसराइल को इसके भुगतने पड़ेंगे उन्होंने सोशल मीडिया पर तुर्की के राश्टरपती अर्दवान जो हैं सोशल मीडिया पर उन्होंने लिखा है कि ये कारवाई इसराइल की तरफ से जुकी गई है ये बर-बर कारवाई है और अब वो कह रहे हैं मुस्लिम चोपर जैसा पुनीत अभी डिकूर्ट कर रहे हैं कि तुर्की के जो तरीका है वो अभी हाल-फिलाल के दुनों में बहुत बदला है एक और खास बात ये है कि तुर्की हमेशा पाकिस्तान के पक्ष में खड़ा रहा है कश्मीर के पॉइंट आफ व्यू को लेकर इस तुर्की के बारे में आप मुझसे बहतर समझ रहे हैं आपने बताया भी कि तुर्की के जो स्टान्स है या तुर्की के जो उसका चाल चलनी या उसका जो रवाया है वो ऐसा लगता है कि वो साथ में तो खड़ा है लेकिन फिर भी बाहर अपने आपको अलग दिखाने की को तो इसराइल भी ये मान रहा है और तुर्की की तरफ से अगर ये कह दिया गया है कि जो हमला आपने किया ये बरबर था और आपको गंभीर परिणाम भुकतने होंगे तो उसका मतलब हम समझ सकते हैं कि एक बड़ा युद्ध छिड़ सकता है और तुर्की और इसराइल आमने सामने हो सकते हैं हाला कि दोनों देशों की दूरी बड़ी ज्यादा है और करीब बारा सो किलोमीटर की दूरी दोनों देशों के बीच में अगर मैप पे देखेंगे तो उसमें साफ होई ही जाएगा लेकिन इसके बावजूद भी तुर्की जो है वो नाराज हुआ पड़ रही है कुछ जो एक इंटरनेशनल न्यू सोसाइटी है उसने ये खबर दी है कि जो इसराइल है उसने भी सीरिया पर हमला किया है तकरीबन सूलह लोगों के मारे जानी की खबर है तीस से जादा गाहल होने की बाद भी निकल कर सामने आ रही है इस पर आगे हम चर्चा करें कि इसराइल जैसे आपने बताया कि सीरिया पर उसने हमला कर दिया इसराइल लिबनान पर भी हमला कर देता है इसराइल हिजबला पर भी हमले करता है इसराइल हमास पर भी हमले करता है और हमले जब करता है या वेस्ट बैंक में उसकी सैने कारवाई होती है तो उसके पास को हमारे खिलाफ जो है वो साज़िशे बुनी जा रही थी और अभी हाल ही में जो वेस्ट बैंक की बात हम कर रहे हैं वेस्ट बैंक में जो हमले हुए इसराइल की तरफ से ये कहा जा रहा है उसकी तरफ से प्रतिक्रिया जो आई है वो ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से घाजा से हमास की तरफ से हमले हुए थे बीते साल 7 अक्टूबर को जो हमला शुरू हुआ था वैसा ही कुछ तैयारी जो है वेस्ट बैंक में की जा रही थी और जो लड़ाके हैं हमास की लड़ाके वहाँ पूरी तैयारी करे थे और इसलिए यह सेन्य कारवाई यहां पर ज़रूरी हो जाती इसलिए हमने यहां पर यह एक्शन लिया है बावजूद इसके एकी इंटरनाशनल दबाव बना हुआ है इसराइल के उपर कि ऐसा नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि बीते दिनों हमको याद है कि छे इसराइली नागरिक जो इनको बंधक बनाया गया था उनकी मौत हो गई थी और इसी को लेकर बेंजमिन नेतनियाहू अपने ही घर में घिरे हुए उनके खिलाफ खुब प्रदर्शन भी चल रहा है अमेरिका भी इससे नाराज था दूसरी तरफ जो मधिस्तता करने के लिए वेस्टमेंग की घटना को लेकर भी इसराइल की अंदर ही अंदर बहुत आलोचना हुई इसराइल के अंदर क्यों क्यों कि लाखों लोग सड़क पर उतर आया क्योंकि शान्ती की बात एक तरफ आप करते हो और दूसरी तरफ आप ये कहते हो कि दूसरी तरफ आप वेस्टमेंग में सबसे बड़ा जो है वो हमला लगातार बना हुए तो ये आप कैसे कर रहा है, दोनों तरफ कैसे चल सकते हो, शान्ती की बात करते हो, और फिर युद्ध भी छीड़े रखते हो, तो ये कैसे होगा, इस दी को लेकर बिरोधर? है और कंट्रीज को एक जुट होनी की बात कर रहा है खास तो पर इसलामिक कंट्रीज जिन से लगभग लगभग पुरा इसराइल गिरा हुआ है तो इससे लेकर इसराइल का क्या कोई रियक्शन आया है अभी आपकी नजर में आया कि क्या देखिए इसराइल के तरफ से कोई रियक्शन तो नहीं आया लेकिन इसराइल के तरफ से ये जरूर बार बार ये कहा जा रहा है क्योंकि अभी हाल ही में जो जिस तरीके से लगातार घटना हुई है उसके बाद इसराइल की तरफ से ये कहा जा रहा है कि इसके पीछे इरान का हाथ है और मसलरा आज ही हमने एक खबर बताई और उसमें बताया कि तीन इसराइली नागरिकों के हत्या कर दी गई जौर्डन से ये मामला सामने आया जॉर्डन की सीमा भी बिल्कुल सटी हुई है और वहाँ जो हुई तो जॉर्डन से इसराइल के रिष्टे बहुत अच्छे है लेकिन इसराइली प्रधान मंतरी बेंजमिन नितन याहू जो है वो ये कह रहे हैं कि इसके पीछे कहीं न कहीं इरान का हाथ है क्योंकि इरान इस तरीके से प्रोक्सी वाड लड़ता रहता है चाहे फिर वो गाज़ा पट्टी से हमास की बात हो या फिर लेबनान से हिजबुला की बात हो वो इसी तरीके से वाड लड़ता है और इसी लिए ये जो मैंने आपको बताया कि तीन इसराइली नागरिकों की जो मौत हुई है इस मामले में भी उंगली ये शक की सुई जो है वो इरान पर ही घुमा रहे हैं और अभी भी अगर ये सब को चल रहा है इस मामले में भी घुम फिर कर बात जो है वो बेंजामें नितनियाहू की तरफ से एरान परी जाएगी बिल्कुल एक जो जहां से दरसल इस चर्चा का जो मूल बिंदू है वो ये है कि तुर्की ये चाहता है कि जो मुस्लिम कंट्रीज है वो एक हो जाएं इस तरह की बातें तुर्की कर रहा है इससे लेकर मैं आपसे विस्तार से पूछूँगा लेकिन बात ये आ रही है कि तुर्की इस तरह की बातें कर रहा है मुस्लिम कंट्रीज एक हो जाएं ये और बात है कि जो टॉप 10 कंट्रीज है जहां मुस्लिमों के आबादी मसलन भारत तीसरे नंबर पर है दूसरे पर पाकिस्तान है इससे पहले इंडोनेशिया है भारत के बारे में कहा जाता है 2050-60 तक सबसे जादा जो मुस्लिम आबादी वाला दुनिया में देश होगा वो भारत होगा तकरीबन 200 करोन के आसपास मुस्लिम पूरी दुनिया में है तो तुर्की क्या क्या इन सब को एक जोट करना चाहता है अपना दबदबा बताना चाहता है 2020 के आसपास अगर मैं गलत नहीं हूँ तो उसका सौदी अरब से इस बात को लेकर विबाद भी हुआ था सौदी अरब के दबदबे की एक वजा है मुसल्मानों की जो सबसे पवितर जगा है मक्का मदीना वो दोनों सौदी के पास है और सौदी काफी हद तक खुले हुए मुल्क की तरह उसका व्यभार रहा है अब मैं वापस इसे पॉइंट पे आ रहा हूँ उसको रोकने के लिए सारे मुसलिम कंट्रीज को एक होना होगा और ये वही बात है जो इरान की तरफ से इसके पहले वक्त में कही जाती रही है और जो आप सौदी अरब की जो बात बता रहा है तो देखिए सौदी अरब का सीधा हिसाब है बिजनस से दिनिया चलती है, पैसा आता है परियतन को बढ़ावा मिलता है, सारी चीजे है तो वो उसके उपर फोकस किये हुए लेकिन अरदुवान मुसलिमों के नाम पर अरदुवान भी तो करना वही चाहते है उसी बिजनस की बात है वो गिजिए तो कर समया है हम इस तरफ भी रहेंगे उस तरफ भी रहेंगे हम उनके साथ भी रहेंगे क्योंकि वीते अगर कुछ वक्त की बात कर ली जाए तो तुर्की ने अपने आपको डवलब किया, खास तोर पर, अगर सैन्य ओकरणों की बात कर ली जाए, या फाइटर जेट्स को बनाने की बात की जाए, तो वो अमेरिका को कहीं न कहीं टकर दे रहा है, और अगर सैन्य ताकत की भी बात कर ली जाए, तो सैन्य ताकत में पू पर अंदर खाने तो बड़ी गहरी दोस्ती है अमेरिका और इजराइल की। में चुकि यह अमेरिका मूलकी भी थी तो दो मुलक ऐसे हैं अभी तक हम को अगर वहां के नागरी को कुछ हो जाता है तो सबसे ज्यादा टेंशन में आ जाते हैं जैसे इसराइल पहला तो है और अमेरिका उसके पहले है ही अमेरिका फर्स्ट उसकी पॉलिसी भी तो एक तो यह नहराजगी दूसरी बात कि अब वैश्विक दबाव इसराइल पर बढ़ता जा रहा है बीते कुछ दोर दिनों में देखा जाए तो वैश्विक दबाव इस लिहाद से बढ़ रहा है ब्रिटन डारेक्ट डील नहीं करता है हतियार नहीं सप्लाई करता है लेकिन ब्रिटिश कंपनियां उनको निर्यात का लाइसेंस देने का काम करता है तो उसको भी क्योंकि ये बितेन भी माँन रहा है कि अंतराश्णी मानव अधिकार कानूनों का उलंगन हो सकता है नہीज़ियारों के इध्यूर पर कुल मिलाकर प्रेशर बनाने का खेल ये पूरा चल रहा है और तुर्की भी यही कर रहा है तुर्की भी इंडारेक्ट प्रेशर बनाने की कोशिश कर रहा है इस्राइल के उपर ये बहुत अच्छी बात लगती है अमेरिका की या जो हथियार का दंदा करते है ये इतनी मासूमियत से महनवादिकारों की बातें करते है और हथियार धडलने से सप्लाई करते है खेर तो क्या ही माना जाया आपने ब्रिटेन का खिकर किया अमेरिका का खिकर किया अंदर खाने से इसराइल में वैसे विरोध प्रदर्शन लगातार बढ़ रहे है वो चाहा रहे हैं कि बंदा को रहाई होनी चाहिए शांती की मेच पर बैठ कर क्या नेतनियाहू की इस्थितियां लगातार बिगड़ती जा रही है हाँ बिल्कुल नेतनियाहू की इस्थितियां जो है वो लगातार बिगड़ती जा रही है प्रेशर बढ़ता जा रहा है और हमले दर हमले आप आपने जैसे बताया कि सीरिया पर हमला कर दिया उधर लेबनान भी बिल्कुल सटा हुआ है उधर एक हमला और हो गया जो कि हमने आपको बताया कि तीन इस्राइली नागरिकों की अथिया कर दी गई तो एक वो मामला है गाजा पटी जो है वहाँ पर पहले ही चल रहा है वेस्ट बैंक में चल रहा है तो हर तरफ से और फिर घर के अंदर ही घिरे हुए है लोग मान रहा हैं कि नितन्यावू युद्ध को जान बूझ कर खेंच रहे हैं वो शांती नहीं होने देना चाहते हैं और युद्ध को जान बूझ कर छेड़े हुए है तो ये सारी चीज़ें जो हैं अमेरिका की तरफ से दबाव बनाया जा रहा है युद्ध शांती की बात कहीं थी कि नौ देनों तक शांती अलग-अलग शेत्रों में शांती लेकिन उम्मीद तो यही की जा रही थी ना कि शांती हो जबकि हैरानी की बात यह है कि शांती स्थाबिस हो सके लेकिन फिर बेंजामिन नितन्याव कहा रहे है कि अभी हम उस इस्थिती में पहुंचे नहीं कि शांती की बात हो सके वो यह कहा रहे हैं कि हम उस लेवल पर या उस बिंदू तक पहुंचना चाहते हैं आप समझ रहे हैं कि युद्ध हम अभी भी बंद नहीं करेंगे और इतना तोड़ देंगे इतना तोड़ देंगे उसके बात फिर शानती की बात होगी एक प्रकार से उनका इशारा यही हो रहा है अचा एक लास कोशन कि अगर जंग के हालाद बन रहे हैं फिर से दो मुलकों की बीच टेंशन जैसे सितियां आ रही हैं तब कौन किस पर भारी देखे कौन किस पर भारी तो ग्लोबल फायर पावर एक रैंकिंग होती है साल 2023 की ग्लोबल फायर फावर की अगर बात कर ली अब पर है एक तो ये बात हो गई दूसरी बात की तुरकी जब मुस्लिम देशों को साथ में लाने की बात करा affects किकटा है कुछ मुस्लिम डेश साथ में नवी कौड़े हो तब भी अकर आख़ देखा जाए تو सीरिया जिस χामला कर तिया एक खबर यह आती है, एराण पहले से है, लेबनान पहले से है और यमन यह सब भी साथ में तुरकी के आकर खड़े हो सकते हैं। पिछली बार जब हम बात करे थे कि पड़ावसी हम चुन नहीं सकते हैं। और पड़ावसी मिले हैं और पड़ावसीयों से तालुकात अच्छे रखना चौइए। लेकिन वहाँ तो लगातार भिलंत हुई जा रही है और अगर देखा जाए तो इसराइल में ही वेस्ट बेंक भी उसी के अंदर का हिस्सा पड़ता है, वहाँ पर भी लगातार बंब छोड़े जा रहे हैं, रोकेट छोड़े जा रहे हैं, ड्रोन से हमले किये जा रहे हैं, सैनिय कारवाई की जा रही है, तो यह सब क्या चल रहा है, बड़ी हैरानी होती ही वहाँ की तस्वीरे देखकर, आप सोचिए कि किस हालात में वहाँ के ल आएसे नूर एकजी इगी तो चुकि उनके पास दोहरी नागरिकता थी एक तरह से और प्रवोक करना अमेरिका अमेरिका के बारे मों दुनिया जान के बारे में बात करेगा लेकिन अपने नागरिक को कुछ होना नहीं चाहिए इसके बाद अमेरिका की सारी पॉलिशी बदल यह तैय है तो बात वहीं से शुरू हुई थी कि पडूसी आप तैय नहीं कर सकते हैं और जो दोस तैय आपने किये हैं वही अगर वही आपसे नाराज हो रहे हैं तो फिर यह सवाल है और एक बात और है कि यह चर्चा इस वज़े से भी जरूरी है सोशल मीडिया ने दुनि चाहते हैं आलोचना है उन सबका बहुत स्वागत पुनीत का भी धन्यवाद बहुत बहुत शुक्रिया